Hello guys, you are watching the Index Trader. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको ऐसा एक कमाल का सेटअप बताने वाला हूं जो कि ऑप्शन सेलिंग करने में आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। आज का ज़माना वो गया कि आप कॉल भी बेच दो, एट ए टाइम पुट भी बेच दो और प्रॉफिट कमा लोगे, ऐसा नहीं है। कभी गैप अप हो जाता है मार्केट, कभी गैप डाउन यहाँ पर हो जाता है। बट यहाँ पे बहुत ही एक सिंपल और एक्यूरेट तरीका आपको बताने वाला हूँ जिसमें से 10 में से 7 या 6 बार आपका यहाँ पर टारगेट हिट होने वाला है, 3 या 4 बार आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा, वो भी आपको कुछ ना कुछ सिखा के जाएगा। तो आपसे अनुरोध है पहले आप इसको यहाँ पर पेपर ट्रेड करना और तब इसको लाइव मार्केट में अपनाना कम क्वांटिटी के साथ में, ठीक है। तो कुछ बेसिक नॉलेज के साथ में आप इस सेटअप से यहाँ पर पैसा कमा सकते हो, कोई पॉसिबल कोई इतनी बड़ी बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो पहला जो आपको यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, थोड़ा सा आपको प्राइस एक्शन की नॉलेज होना चाहिए, इतना कि आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन सी कैंडल होती है, क्या बन रही है। और दूसरा यहाँ पे आप ट्रेंड लाइंस और नॉर्मल यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइंस वगैरह जहाँ पे सपोर्ट और रेसिस्टेंस आप निकाल सको, बस इतना यहाँ पर नॉलेज चाहिए। दूसरा आपको मार्केट साइकिल पता होनी चाहिए कि मार्केट साइकिल क्या चल रही है, वो भी मैं तरीका आपको बताऊँगा। मार्केट साइकिल मतलब कि मार्केट हमारा अप ट्रेंड में चल रहा है या डाउन ट्रेंड में चल रहा है, बस इतनी ही यहाँ पर आपको इस सेटअप में इतना ही काम करना है, बाकी सारा पेशेंस से आपको वेट करना है अपने ट्रिगर का। वो भी मैं तरीका बताऊंगा कैसे आपको स्ट्राइक प्राइस चुननी है और FIBONACCI की मदद से आप, आपको कहाँ पे एंट्री लेनी है, ठीक है दोस्तों। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना चार्ट लेना है और यहाँ पे आपको लगाना है one hour time frame. One hour का टाइम फ्रेम ही रखना है, ठीक है, हमेशा, ठीक है। वन आवर को का टाइम फ्रेम लेके आप अपने सपोर्ट रेसिस्टेंस ड्रॉ कर लीजिए, जो जो आपके इंपॉर्टेंट लेवल लग रहे हैं वो आप यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए, जैसे कि मैंने कर रखे हैं, ठीक है ना। आप उस टाइप से ड्रॉ कर लीजिए। पहला काम आपको ये करना है। दूसरा यहाँ पर आपको करना, मैंने आपको बताया मार्केट साइकिल आपको पता होनी चाहिए, इसका मतलब यहाँ पे मार्केट का ट्रेंड क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप वीकली चार्ट करेंगे, सेटअप लगाएंगे banknifty पे, तो आपको ईजिली यहाँ पर लगेगा मार्केट अप ट्रेंड में है, और डेली लगाएंगे तो उसमें आपको लगेगा कि मार्केट साइडवेज है। तो आपको हमेशा क्या रखना है, जो भी हम अपना ट्रेंड एनालिसिस करेंगे वो करेंगे हम एक घंटे के चार्ट पे। एक घंटे के चार्ट की मदद से हम देखेंगे चार्ट हमारा जो banknifty हमारा यहाँ पे अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है, साइडवेज है, बाकी और कोई चार्ट हम यूज़ नहीं करने वाले। ये आप यहाँ पर देख लेना, एक घंटे का चार्ट आपको रखना ही रखना है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर मार्केट का साइकिल आपको निकालना है, ठीक है। जब एक घंटे का चार्ट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे तब आपको देखना है जो हमारा एट मोमेंट पे चार्ट हमारा या डाउन ट्रेंड में है या अप ट्रेंड में है। तो दोस्तों डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड का कैसे आप पता करते हैं दोस्तों, सिंपल सा लॉजिक है कि अप ट्रेंड में मार्केट क्या होता है, हायर हाई और हायर लो बनाता है, ये आपको पता है, ठीक है ना। उसके जितने भी हाई होंगे वो पिछले वाले हाई से ऊपर होंगे और सेम एज इट लो भी उसके पिछले वाले लो से ऊपर ही होंगे। ऐसा यहाँ पर अप ट्रेंड का अप, अप ट्रेंड का चार्ट दिखाता है और यहाँ पर ऐसे ही जो हमारा डाउन ट्रेंड का है वो भी इस टाइप से ही मूव करता है, ठीक है। ये आपको पता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ये तो आपको बेसिक पता लग गया। यहाँ पे आपको पहले करना क्या है, पहले अपना जब आपने थोड़ा सा अपना हॉरिजॉन्टल लाइन और ये सब ड्रॉ करने के बाद अब यहाँ पर आपको मार्केट की साइकिल का पता करना है कि मार्केट की साइकिल यहाँ पर अभी क्या चल रही है। तरीका मैं बताऊंगा कि कब मार्केट रिवर्स हो गया, कब कैसे पता चलेगा, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है ना। तो आप वीडियो स्किप करना मत क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर आप कुछ समझ नहीं पाओगे, ठीक है। तो दोस्तों अभी का जो मार्केट यहाँ से चल रहा है, इस पॉइंट से अभी तक जो चल रहा है, आज तक मार्केट हमारा कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड में चल रहा है, क्योंकि मार्केट हमारे नए नए लोअर लो और लोअर हाई यहाँ पे बना रहा है। बट इस पोर्शन पे मार्केट हमारा क्या था, अप ट्रेंड में था। इस पॉइंट से मार्केट ने रिवर्स लेना स्टार्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इस, इस मार्केट में आप कैसे पुट सेल करके पैसा बनाते हैं और इस वाले मार्केट में आप कैसे कॉल सेल करके पैसा बनाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। इस सेटअप से आप केवल या तो पुट ही सेल करेंगे या कॉल ही सेल करेंगे, ठीक है ना। आप यहाँ पर दोनों एक साथ नहीं करेंगे, ठीक है। और विद परफेक्ट स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर आपको ट्रेड करना है। तो पहले मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, आ, मार्केट साइकिल का। आपने माना कि आपने ये सब कुछ ड्रॉ कर लिए हैं अपने हॉरिजॉन्टल लाइन वगैरह, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसको देखें तो आ, आपको यहाँ पे जो ये वाला लेफ्ट वाला पोर्शन है ये हमारा अप ट्रेंड में है। तो आपको कैसे पता करना है, आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे आप अपना आ, जो आपका जो स्विंग हाइज और स्विंग लो वो आप यहाँ पर चार्ट पे ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे क्या किया, पहला लो आपने यहाँ पर दबा, यहाँ पे ड्रॉ किया, ठीक है। यहाँ पे एक और हाई ड्रॉ किया, फिर एक और लो ड्रॉ किया, फिर एक और हाई ड्रॉ किया, फिर एक और लो, फिर एक और हाई, फिर एक और लो, फिर एक और हाई। इस पॉइंट तक यहाँ पे बिल्कुल सब कुछ ठीक चल रहा है, बशर्ते ये वाला जो लो बना है, ये वाला, इसने मामला ख़राब कर दिया यहाँ पे, क्योंकि इस वाले लो के नीचे इसने क्लोज दे दिया। तो यहाँ पर ये एक दो ट्रैपिंग आपको हर एक चार्ट में मिलेंगी। यहाँ पे आपको लगेगा कि मार्केट ने जो ट्रेंड है वो रिवर्स कर लिया, क्योंकि जो हायर हाई और, और लोअर हाई का जो पैटर्न है वो यहाँ पर ब्रीच हो चुका है, ठीक है। बट यहाँ पे एज सून यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, तुरंत ही मार्केट ने आ, आ, नया हाई बना दिया, कहाँ पे, इस पॉइंट पे, ठीक है। तो वो जो ट्रैपर्स थे वो यहाँ पर ट्रैप हो गए, ठीक है। उसके बाद एक और लो बनाने के बाद एक और नया हाई यहाँ पे बना दिया। तो यहाँ पे केवल एक बार ऐसा हुआ पूरे पूरे यहाँ पर यहाँ पर ट्रेंड में कि यहाँ पर एक बार ट्रैपिंग आपको देखने को मिली, बट यहाँ पर भी हमारा जो ट्रेडिंग ट्रिगर है वो यहाँ पर यहाँ पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ, क्योंकि मैंने आपको तरीका बताया कि जब तक किसी भी, मैं आपको बताता हूँ कि जब तक किसी भी ट्रेंड में यहाँ पर आपको तीन या चार पॉइंट आपको ऐसे ना मिले जो कि पूरे ट्रेंड के अगेंस्ट ना जा रहे हों, तब तक आपका जो ट्रेंड है वो इंटैक्ट रहेगा। अब जैसे तीन या चार पॉइंट कैसे, जैसे आपने यहाँ पे देखा एक लो एक हाई एक लो एक, मतलब चार यहाँ पर मिले, ठीक है, पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ हाइज ऐसे बने हैं जिसमें आप स्विंग हाई और स्विंग लोज यहाँ पर बने हुए हैं, मतलब लोअर लोअर हाइज और आ, आ, यहाँ पर हायर हाई का पोर्शन यहाँ पर बना, बट एक एक यहाँ पे बना। तो इससे हम तुरंत जज नहीं करेंगे जब तक यहाँ से मार्केट, अगर मार्केट को रिवर्स होना होगा तो क्या करेगा भाई, जो नया हाई होगा वो इसके ऊपर थोड़ा ना जाएगा, इस वाले हाई के ऊपर नहीं जाएगा, वो यहीं कहीं बन के एक और लो बना देगा इस पॉइंट पे। तब यहाँ पर हम कहेंगे कि जो हमारा जो ओवरऑल ट्रेंड है वो रिवर्स हो चुका है, बट अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे पता लग गया। फाइनली यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ पे जितने भी पोर्शन पे, ठीक है, तो मैं अभी जो अभी जो हमारा पीछे जो बात बीत गई उस पर मैं आपको नहीं बता के बताऊंगा कि भाई कैसे आपको ट्रेड लेनी है। जो अभी एट, एट मूवमेंट पे जो चार्ट चल रहा है वो मैं आपको बताऊंगा, ये मैंने आपको एक समझाने के लिए बताया। अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, अब आप देखिए ज़रा गौर से देखना, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एक लो बना था, यहाँ पे एक लो बना था और यहाँ पे एक हाई बना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर ये ट्रेंड को कंटिन्यू रखना है तो ये लो बिल्कुल ठीक बना है, इसके बाद जो नया हाई बनेगा वो कहाँ बनना चाहिए आप बताइए दोस्तों। नया हाई बनना चाहिए इसके ऊपर, ठीक है, तभी तो ये हमारा जो अप ट्रेंड का जो सिनारियो है वो इंटैक्ट रहेगा। बट यहाँ पे क्या हुआ है, मार्केट ने कौन सा हाई बनाया इस पॉइंट पे। तो यहाँ पे हमारे दिमाग में खतरे की घंटी बजेगी कि भाई हमारा मार्केट यहाँ पे रुक चुका है, ठीक है, तो शायद मार्केट रिवर्सल के सिग्नल हमको दे रहा है, ठीक है, बट अभी हम श्योर नहीं है। हमको यहाँ पर दो ही पॉइंट, एक ही पॉइंट मिला है कि भाई मार्केट ने जो नया है, जो स्विंग हाई है वो नहीं बनाया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखें यहाँ पे इस पॉइंट पे, फिर हम क्या करेंगे, एक और वेट करेंगे, मार्केट एक और यहाँ पर लो बनाता है, हम सोचेंगे चलो कोई बात नहीं नेक्स्ट हाई बन जाएगा, बट नेक्स्ट हाई भी यहीं पे रुक जाता है और मार्केट हमारा क्या हो गया, मार्केट जा चुका है हमारा साइडवेज जोन में। तो यहाँ पे मार्केट असमर्थ हो रहा है नया हाई बनाने के उसमें। तो यहाँ पे अभी तक हमने कोई ट्रेड नहीं ली है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगर हमने ट्रेड ली भी होती तो शायद हम यहीं कहीं अटक जाते, शायद हम अपना कॉस्ट कुछ निकल जाते अगर हम यहाँ भी एंटर करते, ठीक है ना। वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगा, बट अभी तक मार्केट नया हाई बनाने में असमर्थ हो रहा है, तो हम शायद यहाँ पे निकल जाएंगे अगर हम इस सेटअप के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं। अब मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट ने कर दिया है, मार्केट ने सरेंडर हाई बनाने के उसमें, और यहाँ पे वो हो चुका है साइडवेज। ऊपर से ये जो लेवल है ये हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है, सपोर्ट हमने ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हमको एक पॉइंट, एक लो चाहिए जिससे हमको कंफर्म हो जाए कि भाई जो हमारा जो चार्ट है वो रिवर्स हो चुका है, ठीक है। वो मिला हमको कहाँ, नेक्स्ट डे गैप डाउन में यहाँ पे, और यहाँ पे नया लो मार्केट बना देता अपने प्रीवियस सपोर्ट पे। अब यहाँ पे हमको तीन पॉइंट मिल चुके हैं, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। तो यहाँ हमको पता लग चुका है कि जो ये वाला जो पॉइंट है ये ब्रीच हो चुका है, ये वाला स्विंग हाई के बदले यहाँ पर एक और लो बन चुका है, तो जो कि निशानी है हमारी किसकी, डाउन ट्रेंड की, ठीक। अब यहाँ पर हमको कंफर्म हो चुका है कि जब तक मार्केट क्या करेगा, जब तक मार्केट इस पॉइंट के ऊपर नहीं निकलेगा मार्केट हमारा क्या रहेगा, यहाँ पर डाउन ट्रेंड आ चुका है। तो अब हमारी बारी आ चुकी है कॉल सेल करने की। अब हम पुट सेल करना भूल जाएंगे, हम पुट सेल का जो चैप्टर है वो अपनी बुक से ख़त्म कर देंगे। अब हमको क्या करना है, केवल कॉल सेल करना है। अब यहाँ पे कॉल सेल करने के तरीके भी मैं ही बताऊंगा आपको, ऐसी बात नहीं है, पहले आप जान लीजिए, ठीक है, कितने लो कितने हाई बने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करता है मार्केट, यहाँ पे लो बनाने के बाद यहाँ तक अपना हाई देता है और एक और नया लो बना देता है, ठीक है। अब मार्केट हमारा ऐसी ट्रेजेक्ट्री में आ चुका है जहाँ पे मार्केट हमारा क्या कर रहा है, नए लो बना रहा है और नए हाई जो हैं वो प्रीवियस हाई के नीचे ही बना रहा है, मतलब लोअर हाईज यहाँ पे बना रहा है। यहाँ पे मार्केट ट्रैपिंग करता है, ठीक है, और आपको यहाँ पर दिखाएगा कि भाई मैं इस लो के नीचे नहीं जा रहा, मैं यहाँ पर अपना ट्रेंड रिवर्स कर रहा हूँ, बट बोलेगा ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, हाई बनाता है और इसके थोड़े से ऊपर जाने के बाद, ठीक है, आप सोचेंगे कि यहाँ पे मार्केट ट्रेंड चेंज हो रहा है, बट हमने क्या बोला था, हमको चाहिए तीन पॉइंट्स, एटलीस्ट तीन स्विंग हाई चाहिए हमको, मतलब पूरे मिला के, लो हाई सब कुछ मिला के। तो यहाँ पे हम सोचेंगे कि भाई ठीक है ट्रेंड चेंज कर रहे हो तो आप कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप क्या करिए, आप इस वाले हाई के ऊपर ले जाइए तो आप लेके आ गए, ठीक है। तो भाई लो भी तो बनाओगे, तो जो नया लो होगा आप इसके नीचे मत लेके जाना, आपका यहाँ तक ला के आप ऊपर लेके चले जाओ अगर आपको ट्रेंड ही चेंज करना है। बट आपने क्या किया, आपने यहाँ पे फिर से एक और नया लो बना दिया, तो जो हमारा जो तीन स्विंग वाला फॉर्मूला था वो तो फेल्ड हो गया। यहाँ पे जो इंटैक्ट है, जो ट्रेंड है वो चल ही रहा है कंटिन्यूस, ठीक है। और फिर आप देखिए उसके बाद एक और नया लो, एक और नया हाई, सॉरी एक और नया हाई, एक और नया लो, फिर एक और नया हाई, और उसके बाद तो आप कहानी चलती ही जा रही है आज तक 6 मई तक, ठीक है। आज भी एक नया लो बना दिया। तो अब आपको पता लग चुका है कि मार्केट में ट्रैपिंग एक दो बार होगी ट्रेंड को लेके, ठीक है। ये कहावतों में ऐसे ही नहीं बोला जाता ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड. दोस्तों जो ट्रेंड्स के मुताबिक काम करता है पैसा कमाता है। दोस्तों अब आपको ये पता लग चुका है मार्केट में कि यहाँ पे हमारा ट्रेंड हमारा डाउन हो चुका है और मार्केट नए हाई बनाने में थोड़ा असमर्थ है, काम नहीं कर पा रहे, बायर्स उतने अग्रेसिव नहीं हो पा रहे हैं कि नया हाई बना पाएँ। एक दो जगह बनाए उसमें भी वो फेल्ड हो जा रहे हैं, नया लो नहीं बना पा रहे, ठीक है। तो यहाँ पे अब वो क्या कर रहे हैं, अब आपको पता लग चुका है कौन से स्विंग हाई है, कौन से स्विंग लो है, ठीक। अब यहाँ पर आपको यूज़ करना FIBONACCI tool, Fibonacci retracement tool कैसे, वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है। मान लीजिए जैसे यहाँ पे आप देखिए, और मैं दो तीन एग्जांपल आपको दूंगा। देखिए हमारा मार्केट ने क्या किया है यहाँ पे, इस पॉइंट पे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से मार्केट देखो, ऐसा नहीं है कि मार्केट गिरेगा तब हम यहाँ पर कॉल सेल करेंगे, पहले आप ये ध्यान रखना। ऐसा नहीं है मार्केट यहाँ ओपन हुआ, इतना नीचे चला गया, बहुत ज़्यादा नीचे चला गया, हम तब कॉल सेल कर रहे हैं। उससे क्या होगा भाई, कॉल की वैल्यू तो पहले ही बहुत ज़्यादा डिके हो गई है मार्केट गिरने से, तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा। हम ट्रेड लेंगे रिट्रेसमेंट पे। कैसे, देखिए मार्केट क्या होता है, मार्केट ने यहाँ पे यहाँ तक अपना मान लेते हैं यहाँ तक अपना नया लो लगा दिया है, ठीक है ना। नया लो यहाँ पे मार्केट ने बना दिया है, ठीक है। यहाँ पे अब मार्केट देगा रिट्रेसमेंट। तो मैं पहले आपको इजी वाला एग्जांपल समझाता हूँ, ये तो टिपिकल वाला हो गया, सारे मैं समझाऊंगा बट आपको पहले ईजी वाला समझाता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मार्केट ने यहाँ पे अपना एक नया लो सेट कर दिया, यहाँ से गिरते गिरते, ठीक है। अब आप वेट कर रहे हैं एक हाई बनने का, मतलब मार्केट या तो ब्रीच करे, नया हाई बनाए ताकि ट्रेंड चेंज हो जाए, वरना इस हाई से तो नीचे रहेगा। आपको ये पता कि इस वाले हाई से मार्केट कहीं ना कहीं नीचे रहेगा, ठीक है, पता पर एग्जैक्ट नहीं पता। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, जैसे कि ये वाला लो लगा है यहाँ पे, ठीक है, ये वाला लो आप लग चुका है और आपको यहाँ पे कहाँ मार्केट जाएगा आपको नहीं पता, आप ये समझो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप इस स्विंग से, इस वाले स्विंग से और इस वाले स्विंग लो तक आप लगाएंगे फिबोनाची का टूल, ठीक है। फिबोनाची आपको कहीं भी मिल जाएगा, ठीक है। फिबोनाची का टूल लगाएंगे, फिबोनाची लगा के मैं आपको दिखा देता हूँ। फिबोनाची रिट्रेसमेंट से डाउन ट्रेंड में है तो आप ऊपर से टूल लेंगे, यहाँ से हाई से और इसके लो तक, लो कहाँ है इसका, ये पॉइंट, ठीक है। अब आपने क्या किया, फिबोनाची का टूल यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। अब फिबोनाची का टूल लगने के बाद अब आपको देखना कि कितना यहाँ पर हमारा जो स्टॉक है वो यहाँ पर रिट्रेस करता है। पहले आपको ये देखना है कि भाई कितना गिर रहा है, तो मैं इसको रिवर्स कर देता हूँ ताकि आपको ईजिली समझ में आए, ठीक है। तो जो मोस्ट ऑफ जो टाइम होता है, मोस्ट ऑफ टाइम क्या होता है कि हमारा जो स्टॉक है जब हमारा रिट्रेसमेंट देगा वो फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी वन पॉइंट एट, इन दोनों के बीच में ही देता है most of retracement. Most of time एक आध बार सेवेंटी एट तक जाता है, वरना पचास से लेके सिक्सटी वन पॉइंट एट तक ही वो क्या करेगा, रिट्रेस करेगा दोस्तों। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, गौर से देखना, हमने वो लिया यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हमारा रिट्रेसमेंट स्टार्ट हुआ है। आप देख सकते हैं पहले से ही हमारी यहाँ पर एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ है जो कि रेसिस्टेंस बन चुकी है। अब मार्केट जाता है जाता है जाता है और सिक्सटी वन और सेवेंटी एट के बीच में आके अटक जाता है, ठीक है। आपका पूरा जो रिट्रेसमेंट है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। आपको यहाँ पे जैसे ही आपने देखा मार्केट गैप अप होता है, कुछ एस टाइप की यहाँ पर शूटिंग स्टार टाइप फॉर्मेशन बनाया था, ऊपर से आपका यहाँ पर एक यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और यहाँ पे एक रेसिस्टेंस भी यहाँ पर डेवलप्ड है पहले से ही, और सेवेंटी एट और सिक्सटी वन के बीच में मार्केट आपका आ चुका है। इस सेटअप में आपको वेट बहुत करना पड़ेगा दोस्तों, फिर आप वेट कीजिए। और जो उसका स्विंग हाई है वो क्या है हमारा स्विंग हाई ये, जो कि है प्राइस आपका सैंतीस हज़ार, और अभी मार्केट कहाँ पे आया छत्तीस हज़ार छः सौ। बस आप छत्तीस हज़ार छः सौ की कॉल को टक से शॉर्ट कर दीजिए दोस्तों, छत्तीस सॉरी सैंतीस हज़ार की कॉल को शॉर्ट कर दीजिए, और आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो स्विंग हाई होगा। वो हमने क्यों रखा है, क्योंकि मार्केट को मेहनत करनी पड़ेगी स्विंग हाई तोड़ने में, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी हमारा किस में है, डाउन ट्रेंड में है।
इस फिबोनाची रिट्रेसमेंट से आपको 50 से लेके 78.6 तक के बीच में आपको कहीं ना कहीं मार्केट रिट्रेसमेंट देता हुआ नज़र आएगा। अगर हम और भी एग्जाम्पल देखें तो दोस्तों मैं पहले इसको डिलीट कर देता हूँ और अभी हम देखते हैं कि मार्केट देखिए हमारा यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का इसने लो बनाया है, ठीक है। इस पॉइंट तक का इसने क्या बनाया है, लो बनाया है। अब यहाँ पे क्या कीजिए आप, जब आ, अब आ, अगर आपको यहाँ पे ट्रेड लेनी है तो आपको इस पॉइंट पे अपना क्या करना पड़ेगा, रिट्रेसमेंट फिबोनाची का लगाना पड़ेगा। तो इसमें भी लगा के देखते हैं चलो क्या हमको मिलता है। तो अगर आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाएंगे तो यहाँ पे आप लगाया ऊपर से ऐसे नीचे तक, तो आप देख सकते हैं मार्केट ने कहाँ तक रिट्रेसमेंट किया। मार्केट ने जो रिट्रेसमेंट आपको दिया है वो दिया है दोस्तों सिक्सटी वन तक, सिक्सटी वन तक यहाँ पर रिट्रेसमेंट दिया है। आप क्या करेंगे, स्विंग हाई क्या है आपका छत्तीस हज़ार सात सौ बीस, छत्तीस हज़ार सात सौ की कॉल को शॉर्ट करेंगे। जब प्राइस चल रहा था छत्तीस हज़ार चार सौ, तब आप यहाँ पर शॉर्ट कर देंगे और यहाँ पर आप नए लो तक टारगेट लगा सकते हैं। बिल्कुल सेफ जाना है, वरना नीचे तो जाएगा ही जाएगा, क्योंकि मार्केट अपनी जो साइकिल है उसको नहीं तोड़ेगा इजीली, ठीक है। अगर मार्केट को तोड़ना है तो आपका जो स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे आके तोड़ना पड़ेगा और उसके लिए आपको उसको मार्केट को अगेंस्ट द ट्रेंड जाना पड़ेगा और तब वो जाएगा, तब आपके लिए नई अपॉर्चुनिटी खुल जाएंगी दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे जब मैं आपको बताता हूँ, जब ये सिनारियो फेल हो जाते हैं, फेल भी होते हैं भाई, ऐसी बात ना है, ठीक है। अब यहाँ पे फेल कहाँ हुआ था हमारा, ये वाला, यहाँ इस पॉइंट पे क्या हुआ था, मार्केट ने नया लो नहीं बनाया था और नया हाई यहाँ पे बना दिया, ठीक है। तो दोस्तों अगर, चलो मैं छोड़ दूँ इस बात को भी, अगर आपने इसके भरोसे भी आपने ट्रेड लिया होता, ठीक है, तो मैं मानता हूँ चलो अगर आपने हाँ, इस वाले को देख के, इस वाले को देख के यहाँ पे, यहाँ पे इस वाले को देख के इस जो स्विंग हाई बनाया, ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो लो है वो यहाँ पे ही बना, यहाँ तक ही बना। और हमको क्या चाहिए था कि इस लो के नीचे जाए, तो यहाँ पे तो हमारी ट्रेड एक्टिवेट ही नहीं हुई क्योंकि इसने नया लो बनाया ही नहीं। पहली बात आप समझ लीजिए, ठीक है, यहाँ पे तो आपकी ट्रेड एक्टिवेट ही नहीं हुई और यहाँ पे जब हाई बनाया, ठीक है, और जैसे ही यहाँ पे फॉल हुआ तो जो नया है नया लो उसने यहाँ पे बना दिया, तो आप यहाँ से अपना फिबोनाची लगा के यहाँ तक लगाइए और फिर अपने पुल बैक पे आप अपने मार्केट को शॉर्ट कीजिए, ठीक है, सीधा। और देखिए जैसे आज भी मार्केट ओपन हुआ था, ठीक है, तो इसका जो स्विंग हाई ये था और स्विंग लो ये था। अगर हम इस पे भी वो लगाएं, ठीक है ना, क्या फिबोनाची आज के मार्केट के हिसाब से भी, तो आप देखेंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट, तो यहाँ पे अगर हम आ, पिछले वाले स्विंग हाई से स्विंग लो तक लगाते हैं तो जो मार्केट ने जो यहाँ पर रिट्रेसमेंट दिया है वो कितना दिया है आप देख सकते हैं खुद ही। यहाँ इस पॉइंट तक वो दिया है दोस्तों 61 तक, ठीक है, 61 तक इसने रिट्रेसमेंट दिया है। तो आप क्या कर सकते थे दोस्तों, यहाँ पे छत्तीस हज़ार तीन सौ की कॉल को बेच सकते थे जब प्राइस चल रहा था मार्केट का छत्तीस हज़ार, ठीक है। यहाँ पर आप शॉर्ट कर सकते थे नए लो के लिए यहाँ तक, और मार्केट आज ही गैप डाउन यहाँ पर हो गया। तो यहाँ पे दोस्तों आपको अगर आप केवल मार्केट साइकिल से काम करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे आप पैसा कमाएंगे। अब यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि भाई जो मार्केट है हमारा, हम यहाँ पे इसका जो साइकिल है वो कैसे पता कर सकते हैं। दोस्तों आपको वन आवर के चार्ट पे जाना है और आपको यहाँ पर हर एक जो मेजर स्विंग है उसको मार्क कर लेना है बेधड़के से, ठीक है ना। मैं ये नहीं कह रहा जो भी आपको लगता है मार्क कर लेना, बट जो रेंज में है आप उनको छोड़ देना, ठीक है, क्योंकि जो रेंज है उसके हम स्विंग को काउंट नहीं करेंगे। जैसे कि यहाँ पे है उसका भी जो रेंज है उसको हम छोड़ देंगे, बाकी जो भी स्विंग्स हैं आप उनको मार्क कर लेना, ठीक है, कहीं भी मिले उसको आप मार्क कर लेना जहाँ भी आपको मिलता है, ठीक है। उसके बाद अपने अकॉर्डिंगली उनको सेट कर लेना, मार्केट कैसा डाउन ट्रेंड में है कैसा अप ट्रेंड में। और ये जो थ्योरी है दोस्तों हमेशा से काम करती है, ऐसा नहीं है कोई सा भी मार्केट हो, आप पीछे भी जाएंगे मार्केट के, देखिए हम बहुत पीछे आ चुके हैं जब मार्केट भी एक और लो बना रहा था, तो आप इसमें भी देखेंगे, आप हर जगह देख लीजिए, यहाँ पे हाई बनाया फिर लो बनाया, यहाँ पे एक और हाई बनाया, ठीक है, यहाँ पे मार्केट ने नया लो नहीं बनाया पर हाई, नया हाई भी नहीं बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट हमारी ट्रेड डीएक्टिवेट हो जाएगा, बट एक और नया लो बना दिया और एक और नया हाई बना दिया, तो यहाँ पे ट्रेड हमारी एक्टिवेट है। कुछ पॉइंट के लिए इस पॉइंट तक हमारी ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुई, फिर एक्टिवेट हो गई, फिर एक और नया लो बनाया, एक और नया हाई, फिर एक और नया लो, फिर एक और हाई, एक और नया लो, एक और हाई, एक और नया लो। तो मार्केट बिल्कुल इसी फॉर्मेशन में चलता है। अगर मार्केट साइडवेज भी होगा तब भी यही फॉर्मेशन अपनाएगा, बट बस आपको हमेशा फिबोनाची रिट्रेसमेंट को देख के और जो भी आपने बेसिक अपना यहाँ पे जो ये लाइंस ड्रॉ की हुई हैं इनको देख के आपको ट्रेड करनी है और पैसा ऑटोमेटिकली आएगा। बस यहाँ पे आपको थोड़ा सा सब्र रखना है दोस्तों यहाँ पे, और थोड़ा सा आपको मार्केट साइकिल का ज्ञान होना चाहिए कि भाई मार्केट साइकिल कर क्या रही है, एक्चुअली में चल क्या रहा है, साइडवेज है या ट्रेंडिंग है या डाउन ट्रेंड में है। इतना आपको पता चल गया तो आप यहाँ पर एक्यूरेटली ट्रेड कर पाएंगे। ये वीडियो कैसा लगा बताना मेरे को, और इस वीडियो में तो आपको और ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो मेरे से बताना, मैं आपको एक और वीडियो यहाँ पर बना के दूंगा। आ, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। चलो बाय दोस्तों।